अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल taleem o terbeat ki dunya। मैं हूं मोहम्मद यासिर इकबाल। स्टूडेंट, हमारे पास exercise 3A है जिसका Question no जो है 12 हम करने लगे हैं। इसके जो पहले के लेक्चर हैं, बाकी जो 11 क्वेश्चन हैं उनका लेक्चर जो अपलोड हो चुके हैं उनमें कोई मसला है तो वो आप देख सकते हैं। अब Question no 12 जो है उसमें क्या कह रहा है, अब कह रहा है कि आपने क्या करनी है, कंस्ट्रक्ट करनी है एक ट्रायंगल। कौन सी triangle? X Y Z. X Y Z एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करनी है जिसमें एक्स वाई 8 सेंटीमीटर है और एक्स वाई जी जो एंगल है यानी वाई के ऊपर, वाई पर जो एंगल बन रहा है वो 55 का है। इसी तरह वाई एक्स जेड जो वाई एक्स पर एंगल बन रहा है वो 64 डिग्री है। उसके बाद जो नीचे की कुछ चीज़ें पूछ रहा है ये हम बाद में करते हैं। सबसे पहले हम ये करते हैं कि पहले जो ट्रायंगल है एक्स वाई जी ये वाली हम पहले कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, एक लाइन लगानी पड़ेगी। कितनी लाइन लगानी पड़ेगी? 8 सेंटीमीटर की एक्स और वाई। एक्स पर हमारा एंगल 64 का बनेगा और वाई पर हमारा एंगल 55 का बनेगा। तो चलें हम स्टार्ट करते हैं। ये जी एक सबसे पहले एक लाइन लगाएंगे, लाइन लगाएंगे जी हम, कितनी लाइन हमारी आ जाएगी सिक्सटी एट सेंटीमीटर। कितनी आ जाएगी जी? 8 सेंटीमीटर की एक लाइन आ जाएगी दरमियान में। ये देखिए जी, यहाँ ज़ीरो से हम क्या करते हैं कि एक एट सेंटी एट सेंटीमीटर की हम लाइन लगा दी। ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है और ये इसका एंड पॉइंट है और ये x है और यहाँ पे क्या है जी, y है। और कितनी लाइन हमने ड्रा की है, 8 सेंटीमीटर की हमने लिख ली। अब x पर उसने एंगल हमें 64 दिया हुआ है, x पर 64 एंगल दिया हुआ है। ये देखें y x z यानी x पर जो एंगल है वो 64 डिग्री है, तो हम 64 का एंगल बना लेते हैं। ये देखें, अब जब हमने इस 64 का एंगल बनाना है तो आपने इस चीज़ का ध्यान देना है कि यहाँ पर जो क्रॉस है आपका ये वाला, ये देखिए एक लाइन जूं है और एक लाइन जूं है, तो ये जो क्रॉस है आपका ये इस पॉइंट पर आना चाहिए और ये जो लाइन है ये इस लाइन के ऊपर आनी चाहिए, तो आपका बिल्कुल एक्यूरेट एंगल आ जाएगा। ये देखिए, ये जो इस क्रॉस पर मेरा आ गया जी पॉइंट और इस लाइन के ऊपर ये जो लाइन आ रही है ये बिल्कुल इस लाइन के नीचे आ गई है और 64 है। तो ये देखिए मेरे पास यहाँ 60 है और यहाँ 70 है। ये वाली देखें, ये जो लाइन यहाँ से आगे जा रही है ये 60 है, ये 60 से आगे 1 2 3 4, ये देखिए ये पॉइंट मैंने लगा लिया 64 का। और अब मैं क्या करता हूँ कि एक लाइन ड्रा कर लेता हूँ।
यूँ यानी कि मेरी एक लाइन आ जाएगी और यहाँ पर एंगल जो है वो मेरा कितना है जी, सिक्सटी फोर डिग्री है। ये एंगल मेरा 64 हो गया। अब यहाँ पर मेरा एंगल होना है 55 डिग्री। किस तरह, मैं दोबारा आपको दिखा देता हूँ। ये देखें एक्स वाई जी, यानी वाई लेटर दरमियान में, इसके ऊपर ये देखें यूँ हल्का सा एक कैप सा है जो एंगल की क्या है कि आइडेंटिफिकेशन होती है, यानी वाई पर कितना बना है 55, तो वाई पर हम 55 का एंगल बनाते हैं। ये वाई है तो वाई पर ये देखें जी मेरे पास आ गया 55, ये देखें ये क्रॉस जो है इस पॉइंट के ऊपर आ गया और ये वाली लाइन जो है इस लाइन के बिल्कुल ऊपर आ गई। और कितना एंगल बनाना है 55 का, तो ये देखें जी हमारे पास ये 50 है और ये 60 है। ये देखें ये लाइन 55 की है, तो ये 55 का मैंने एक पॉइंट ले लिया। और अब मैं क्या करता हूँ कि इन दोनों को आपस में पॉइंट को जब ये अब क्या हुआ, ये जो पॉइंट है ये मेरे पास एक्स एच कर लो और वाई के कर लो, यानी कि वाई के जो है उसने एक्स एच को किस पॉइंट पर का, काट किया है, जो पॉइंट है वो क्या है जेड है, यानी जेड पर उसने इस पॉइंट को क्या कर दिया, कट कर दिया। तो इस तरह हमारे पास ये वाला एंगल क्या आ गया 55 डिग्री। अब जहां यहाँ तक जो हमारा काम था पहला वो हमने कर लिया जी complete. Construct x triangle x y z size that x y is equal to 8 centimeter, y 55 and x 64। यहाँ तक हमने कम, काम कर लिया। अब पहला जो वो हमें हमसे पूछ रहा है वो कह रहा है measure and write down the length of x और z। X और z जो है उसकी हमने क्या करनी है, लेंथ को मेजर करना है, x और x और z की लेंथ को मेजर करना है। अब x और z की लेंथ को मेजर करना है तो x और z कौन सा है, x ये है और x ये है और z ये है, इसकी लेंथ को हमने मेजर करना है। तो चलें जी हम इसकी लेंथ को मेजर कर लेते हैं। ये देखें ये हमारे पास कितना आ रहा है, सेवन पॉइंट सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है। कितना आ रहा है ये सेवन, ये देखिए सेवन है, ये एट है और ये इसकी दरमियान वाली लाइन है, तो ये हमारे पास कितना आ रहा है सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है। तो इस बार इसलिए हम क्या लिख देंगे, ये आ जाएगा जी सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर।
लेंथ ऑफ, यहाँ लिख दो बेशक, लेंथ ऑफ किसकी, X Z, X Z is equal to 7.5 centimetre. एक चीज हमने फाइंड करनी थी वो, जो वो हमने फाइंड कर ली, ये वाली एक्स जेड जो कि 7.5 आ गया। अब नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, नेक्स्ट कह रहा है कि कंस्ट्रक्ट परपेंडिकुलर ड्रा करने हमने, कहां पर perpendicular bisector वाई जेड के ऊपर। तो वाई जेड के ऊपर हम पहले परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं, ये वाई जेड है और उसके बाद नेक्स्ट जो फर्दर काम है वो बाद में हम देखेंगे। तो हमने करना क्या है कि इसको हमने हाफ से ज़्यादा खोल लेना है, हाफ से ज़्यादा, ये देखें हाफ से ज़्यादा खुला हुआ, एक आर्क आप बाहर लगाएं और एक आर्क आप इधर, यानी कि ये जो लाइन है वाई जेड, एक जो है इसके इस तरफ लगा और एक इस तरफ, यानी एक बॉर्डर के उस तरफ एक इस तरफ। अब आपने एक उस तरफ लाइन लगी एक इस तरफ। अब आपने क्या करना है कि इस तरफ आ जाना है। यहाँ पर देखो आपने क्या किया, रखा नीडल को, कंपास की नीडल को यहाँ रखा और आपने क्या करना है कि पहले वाले को जो आर है उस ये आर्क यहाँ से इधर कट के कट लगा इसका, और इसी तरह यहाँ से इधर। अब देखें ये वाले नहीं कट कर रहे तो आप ऐसा करेंगे इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लें। अब देखें एक आर्क वन इधर मैंने लगाया और आर्क वन इधर लगाया, इन दोनों को मैं वन वन कह देता हूँ। ये आर्क वन है, ये भी वन है। अब ये जो छोटा सा मैंने आर्क लगाया ये आर्क टू है, इसी तरह ये छोटा सा आर्क टू है। ये देखिए आर्क वन को आर्क टू ने इस जगह कैंसिल किया, इसी तरह आर्क वन को आर्क टू ने यहाँ से कैंसिल। ये जो आर्क टू मैंने लगाया है, ये छोटी वाली लाइन लगाई है, ये कहाँ से लगाई है, ये मैंने ये जो कंपास है इसकी नीडल मैंने इस पॉइंट पर रखी और इससे लगाई है, यानी ऐसे रखा। मैं आपको फिर थोड़ा सा बता देता हूँ, ये देखें यहाँ रख के एक आर्क ऐसे लगा और इसी तरह ये देखें यहाँ पर है और एक आर्क यूं देखें ऐसे लगा। तो इस तरह हमें मैंने क्या करना है कि इन दोनों पॉइंट को अब मैंने क्या कर लेना है जी, ज्वाइन कर लेना है। इधर से ये आ गया, इधर से ये आ गया और यूं मैंने क्या कर दिया, इस लाइन को मैंने ड्रा कर लिया। और ये जो पॉइंट है इसको मैं क्या कह देता हूँ, यू कह देता हूँ। यहाँ तक तो उसने कहा था कि perpendicular bisector ड्रा करें, तो perpendicular bisector मैंने ड्रा कर दिया। अब मैं आपको पढ़ के दोबारा बताता हूँ। Construct the perpendicular bisector Y Z such that it cuts X Y, कह रहे हैं कि ये एक्स वाई को ये कट करे, बिल्कुल कट किए, यू पर कट किए। Measure and write down the length of U Y, ये जो यू से वाई तक लेंथ है, कह रहे हैं इसको मेजर कर लें U Y such that U is the point, कह रहे यू वो पॉइंट है कौन सा, ये वाला, ये वाला, कह रहे यू वो पॉइंट है U is the point where the perpendicular bisector Y Z के, ये देखें वाई जेड के ऊपर जो perpendicular bisector है वो एक्स वाई को कट करता है, यानी जहां पर एक्स वाई को एक्स वाई को परपेंडिकुलर जो आपका वाई जेड के ऊपर परपेंडिकुलर है वो जिस जगह एक्स को कट रहा कर रहा है वो आपका क्या है, पॉइंट यू है। और उसके बाद वो मेजरमेंट की बात करता है कि इनको क्या कर ले, ये मेरे पास जो आ रहा है ना यहाँ पर, ये मेरे पास तकरीबन seven point one two three, तकरीबन सेवन पॉइंट थ्री आ रहा है। लेंथ ऑफ क्या लिख लूँ, length of U Y, Y वैसा कैपिटल लिख लो, इज इक्वल टू कितना था जी, इस seven point three centimetre. I think आपकी जो बुक है उसका कुछ हम चेक कर लेते हैं, उसमें कितना आंसर है। उसमें सेवन पॉइंट टू सेंटीमीटर है, इतना छोटा उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपकी जो एक्चुअल मेजरमेंट है जिस हिसाब से बनी है वो आपने देखनी है, ठीक है। तो इस तरह हमारे पास जो आ रही है मेजरमेंट वो आ रही है कितनी जी, सेवन पॉइंट थ्री सेंटीमीटर। तो हमने ड्रा कर ली। हो सकता है आपकी सेवन पॉइंट वन आ जाए, सेवन पॉइंट फोर आ जाए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपने वही लिखनी है जो आपकी है एक्चुअल। तो मेन चीज़ है कि आपका प्रोसीजर देख, देखा जाना है, आपका कोई बिल्कुल एक यूँ स्केल रख के हर चीज़ उस तरह नहीं चेक की जाती है। जब जो भी एग्जामिनर होता है या टीचर होता है, जब वो देखता है ऐसी जैसी फिगर पे नज़र पड़ती है तो समझ आ जाती है कि ये क्वेश्चन ठीक है या गलत है। तो आई होप कि ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर जो है जी ट्वेल्व हमने इसमें uh, किया है। uh, जहाँ तक स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन की बात है वो पिछले लेक्चर में मैंने एक्सप्लेन किया कैसे लिखना है, आप इसमें भी लिखना चाहें तो मैं ज़रा ओरली आपको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर देता हूँ। अब वो क्या होते हैं स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन, वो सिंपल ये है कि देखें uh, सबसे पहले हमने क्या by using ruler draw X Y eight centimetre by taking uh, x as center, mark off an angle of sixty-four uh, degree at x such that y x h is equal to sixty-four. By taking अगला point, by taking y as center, mark off an angle of fifty-five degree such that x y k is fifty-five degree, uh, x uh, y y k cut uh, mm, x h at point uh, z. Join, बस ठीक है, ये होता है ज्वाइन वाली तो बात नहीं, जो क्योंकि लाइन एंगल बनाएंगे तो स्ट्रेट लाइनें लग जाएंगी। फिर क्या हो जाएगा, ड्रा परपेंडिकुलर बाय मेजर है, उसमें क्या था, मेजर करनी थी length, measure length of X Z, then draw a perpendicular bisector on Y Z, then measure U V Y, U Y. बस इतनी सी बात है, अपनी अपनी वर्डिंग में आप लिख सकते हैं, कोई इतनी काम नहीं है। असल जो काम था वो मैंने आपको बता दिया। तो इस तरह क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया।